तो इस क्लास में हम लोग सीखेंगे कि किस प्रकार से दो रेशनल नंबर के बीच का रेशनल नंबर हम लोग फाइंड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने एक्सरसाइज 9.1 का क्वेश्चन लिया है। इस क्वेश्चन में बोला गया है फाइंड मतलब list five rational number between minus one and zero. इस प्रकार से और भी क्वेश्चन है। तो सबसे पहला जो बीट है वो आपका माइनस वन एंड ज़ीरो है। पहला जो बीट है वो माइनस वन एंड ज़ीरो है। कितना रेशनल निकालना है नंबर हम लोग को? पाँच। तो सबसे पहला काम क्या करिएगा, आप फाइव प्लस वन ले लीजिए। फाइव प्लस वन कितना हो जाता है? सिक्स हो जाता है। तो आप उसके बाद क्या करिएगा, यहाँ पे सॉल्यूशन में आप सिंपल यहाँ पे लिख दीजिए वन। अब वन के नीचे में क्या होता है? वन होता है ना, तो आप पुट कर दीजिए वन। और उसके बाद में इसको सिक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसको सिक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए। और फिर यहाँ पे हमारे पास क्या है? ज़ीरो है ना, तो ज़ीरो बाय वन कर दीजिए। अब उसी तरह से यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इसको भी सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे और इसको भी सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इसको सिक्स से मल्टीप्लाई करने पे दोनों को क्या मिलेगा हम लोग को, यहाँ पे हम लोग को मिल जाएगा minus six by minus six by six, हाँ। और यहाँ पे क्या मिल जाएगा हम लोग को, six sorry zero by six मिल जाएगा। अब देखिए, अब नीचे में यहाँ पे अगर मैं लिखूं माइनस सिक्स बाय सिक्स, उसके बाद क्या नंबर आएगा, माइनस सिक्स बाय सिक्स के बाद यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ माइनस फाइव बाय सिक्स। उसके बाद मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ पे माइनस फोर बाय सिक्स। फिर मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ माइनस थ्री बाय सिक्स। फिर मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ माइनस टू बाय सिक्स। और फिर मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ minus one by one by six. और फिर यहाँ पे क्या हो जा रहा है आपका ज़ीरो बाय सिक्स। तो बोला क्या गया है कि माइनस वन से ज़ीरो के बीच का नंबर, तो माइनस वन से ज़ीरो का बीच का नंबर रेशनल नंबर देखिए इस प्रकार से फाइंड हो गया। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं the numbers are the numbers are, ठीक है, क्या क्या है, minus five by six, minus four by six, minus three by six, minus two by six, minus one by six, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है माइनस टू और माइनस वन, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे करेंगे, है ना, मैं यहाँ पे सॉल्यूशन लिखता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे भी मैं अगर फाइव प्लस वन लिखूँ तो क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे भी अगर मैं minus two by six लिख, sorry minus two by one लिख दूंगा माइनस टू बाय वन और फिर यहाँ पे माइनस वन बाय वन। अब यहाँ पे मैं इसको सिक्स से मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ और इसको भी मैं सिक्स से मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ तो मेरे को यहाँ क्या मिल जा रहा है? माइनस ट्वेल्व बाय सिक्स और यहाँ पे मेरे को क्या मिल जाएगा? सिक्स बाय सिक्स से मल्टीप्लाई करने पे माइनस सिक्स बाय सिक्स। ठीक है? अब अगर मैं यहाँ पे नीचे में लिखूँ minus twelve by six minus eleven by six minus ten by six minus nine by six minus eight by six minus seven by six minus six by six, ठीक है? तो बिटवीन बोला गया था तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक हम लोग को पाँच रैशनल नंबर मिल रहा है। जी हाँ मिल रहा है। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ the numbers are the numbers are minus eleven by six minus ten by six minus nine by six minus eight by six minus seven by six. ठीक है? अब आगे देखते हैं हम लोग। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा अलग सा आपको नंबर देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे क्या हो रहा है कि हम लोग को एक रैशनल नंबर जो मिल रहा है वो माइनस फोर बाय फाइव है और दूसरा रैशनल नंबर जो मिल रहा है वो है आपका माइनस टू बाय थ्री है। यहाँ पे इन दोनों का जो डिनोमिनेटर वो सेम नहीं है तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल क्या करेंगे, हम लोग डिनोमिनेटर को सेम करेंगे, ठीक है? तो डिनोमिनेटर को सेम करने के लिए क्या करना पड़ेगा, मेरे को इन दोनों का एलसीएम निकालना होगा। तो मैं अगर यहाँ पे लिखूं L C M L C M of five और थ्री अगर हम लोग निकाले तो क्या हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा। तो अब यहाँ पे जो नंबर है माइनस फोर बाय फाइव, इसका नीचे फिफ्टीन करना है डिनोमिनेटर को, तो यहाँ पे मेरे को तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो नीचे में जो नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे सेम उसी नंबर से आपको ऊपर भी मल्टीप्लाई करना होगा। मतलब कि डिनोमिनेटर के साथ जो नंबर को आप मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर के साथ भी उसी नंबर को मल्टीप्लाई करना होगा। तो इस प्रकार से यहाँ पे क्या आ जाएगा, ट्वेल्व बाय फिफ्टीन और उसी प्रकार से यहाँ पे माइनस टू बाय थ्री। तो अब देखिए नीचे जो है यहाँ फिफ्टीन करना है हमको, तो ये फाइव से मल्टीप्लाई करना होगा और यहाँ पे भी फाइव से मल्टीप्लाई करना होगा। तो इस प्रकार से जो नंबर मिलेगा वो मिलेगा माइनस टेन बाय फिफ्टीन, ठीक है ना। अब अगर यहाँ पे गौर करिए कि इन दोनों के बीच में तो सिर्फ एक ही नंबर मिल रहा है माइनस इलेवन बाय फिफ्टीन, है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, अगेन हम लोग इसको क्या करेंगे, minus twelve by fifteen into three कर देंगे इसको और इंटू थ्री कर देंगे। मतलब अलग अलग नंबर से आप मल्टीप्लाई करके देखिएगा कि उससे ज़्यादा आना चाहिए, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे आपको रफली दिखाऊं, यहाँ पे आप देखिए मैं यहाँ पे लाइन टान दे रहा हूँ, तो हम लोग को जो नंबर मिला माइनस ट्वेल्व बाय फिफ्टीन मिला, इसके बाद माइनस इलेवन बाय फिफ्टीन आता और फिर इसके बाद माइनस टेन बाय फिफ्टीन आता। तो क्या हुआ कि इसके बीच मेरे को सिर्फ एक नंबर मिल रहा था, तो इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ कि ये जो नंबर था ना, इसको फिर से मैं क्या कर रहा हूँ, थ्री से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। ये जरूरी नहीं कि थ्री से ही करना है, अगर थ्री से नहीं होगा तो मैं फिर फोर से मल्टीप्लाई करके देखूंगा, फाइव से देखूंगा, तो सिक्स से देखूंगा, जब तक मेरे को पांच ठो रेशनल नंबर नहीं मिल जाता, क्योंकि क्वेश्चन में पांच ठो रेशनल नंबर डिमांड किया था। तो यहाँ पे थ्री से करने से क्या होगा मैं चेक कर लेता हूँ। देखिए अगर यहाँ पे हम लोग करेंगे तो ट्वेल्व सिक्स से कितना आएगा, यहाँ पे थर्टी सिक्स आ जाएगा, माइनस थर्टी सिक्स बाय नीचे में क्या हो जाएगा, फाइव नाइन जा forty five, F sorry fifteen three जा फोर्टी फाइव, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, माइनस टेन बाय फिफ्टीन है, तो यहाँ पे अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ थ्री के साथ और यहाँ पे भी थ्री के साथ, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा minus thirty by forty five, okay. और then अब देखिए क्या हुआ कि जो नंबर मिला हम लोग को, एक नंबर हम लोग को मिल गया minus thirty six by forty five और दूसरा नंबर जो है वो है आपका थर्टी बाय फोर्टी फाइव। तो यहाँ पे हम लोग फिर कर दे तो ये हो जाएगा thirty five by forty five, फिर आगे हम thirty six, sorry thirty five नहीं थर्टी सिक्स, हाँ ठीक है ठीक है, sorry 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 thirty five, फिर क्या होगा थर्टी फोर, फिर क्या होगा थर्टी थ्री, फिर क्या होगा थर्टी टू, फिर क्या होगा थर्टी वन और फिर क्या होगा थर्टी, है ना। तो सब में माइनस तो है, माइनस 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 और बाय फोर्टी फाइव और फिर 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 बाय फोर्टी फाइव। तो ऐसा करने पे क्या हुआ कि मेरे को आप देखिए कि इनके बीच पांच रेशनल नंबर मिल जा रहा। अगर नहीं मिलता तो मैं क्या करता, फिर मैं कुछ आगे नंबर से मल्टीप्लाई कर देता, फाइव से करके देखता या फोर से ही करके देखता या सिक्स से करके देखता, ठीक है ना। तो अब मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ the numbers are. तो यहाँ पे लिख दूँगा मैं thirty five by forty five, thirty five by forty five, फिर thirty four by forty five, फिर thirty three by forty five, फिर thirty two by forty five और फिर thirty one by forty five. यहाँ यहाँ माइनस साइन है, ठीक है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, है ना। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ये आपका कितना नंबर का क्वेश्चन था, इसके बाद यहाँ अच्छा एक क्वेश्चन और है बुक में आपका, तो आप उसको देख लीजिएगा। वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री, ठीक है, ये लास्ट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देखिए क्या दिया गया है, इसको पहले मैं सॉल्व कर दूं। यहाँ पे मैं लिखूं अगर माइनस वन बाय टू और यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ टू बाय थ्री, तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना होगा आपको, एलसीएम निकालना होगा टू और थ्री का। तो यहाँ पे मैं निकाल देता हूँ LCM of
बैटरी उल्टा लगाया हूँ एक बार दिखाया
two three six हो जाएगा,
अभी वो स्ट्रिप लगाए सही से एक बार दिखाए
माइनस टू इतना, तो यहाँ पे क्या होगा थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा, तो ये हो जाएगा आपका माइनस थ्री बाय सिक्स, और उसके बाद यहाँ पे टू बाय थ्री है तो यहाँ पे इंटू होगा टू से और ये भी टू से, तो यहाँ कितना आ जाएगा फोर बाय सिक्स,
मतलब वो आपका बैटरी
ठीक है। अब यहाँ पे
तो डायरेक्ट ऑन नहीं होता स्ट्रिप लगाएंगे तब
क्या करेंगे हम लोग कि माइनस थ्री बाय सिक्स को मल्टीप्लाई कर देंगे हम लोग सिक्स बाय सिक्स के साथ, और फिर फोर बाय सिक्स को भी मल्टीप्लाई कर देंगे हम लोग सिक्स बाय सिक्स के साथ में, ठीक है ना। तो यहाँ कितना हो जाएगा माइनस एटीन। क्यों कर रहे हैं, क्योंकि मेरे को पांच रैशनल नंबर चाहिए, तो पहले मैंने दिखाया था कि फाइव प्लस वन करना है। अगर ये करने के बाद नहीं आता है तो फिर हम लोग इसका और आगे नंबर से करेंगे, ठीक है ना। मगर इसमें देखिए इस केस में मेरे को लगता है कि मिल जाएगा, अठारह minus eighteen by thirty six आ गया यहाँ पे, और यहाँ पे कितना आ जा रहा है ये आपका twenty four by thirty six है ना, twenty four by thirty six आ रहा है, ठीक है। तो अभी अगर हम लोग यहाँ पे देखें,
वो बैटरी नहीं लगाए नया बैटरी भी लगाए
यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो minus eighteen
इतना जल्दी तो नहीं
by thirty six, ठीक है। और ऐसे भी देखिए एक चीज मैं और एक चीज बता रहा हूँ, अगर मैं नहीं भी करूँ ना, ठीक है, यहाँ पे ये चीज नहीं भी करूँ, थोड़ा सा दिमाग लगाइए कि जरूरी नहीं कि हर बार आपको करना ही पड़ेगा। यहाँ पे हमारे पास जो नंबर है माइनस थ्री बाय सिक्स, तो इसके बाद ही का नंबर लिखिए ना आप, यहाँ माइनस टू बाय सिक्स हो जाएगा, उसके बाद माइनस वन बाय सिक्स हो जाएगा, उसके बाद ज़ीरो बाय सिक्स हो जाएगा और उसके बाद आपका वन बाय टू हो जाएगा और उसके बाद वन बाय सिक्स हो जाएगा, है ना? उसके बाद में फिर यहाँ पे आपका टू टू बाय सिक्स हो जाएगा, ठीक है? और उसके बाद में फिर आपका थ्री बाय सिक्स हो जाएगा और उसके बाद में आपका फोर बाय सिक्स हो जाएगा, है ना? तो इसके बीच में ही तो देखिए इतना सारा नंबर हम लोग को मिल जा रहा है, इतना सारा नंबर मिल जा रहा है। तो इसी में से कोई भी पाँच रेशनल नंबर मैं लिख दूँ तो नहीं होगा क्या? हो जाएगा ना? तो मैं यहाँ लिख देता हूँ the numbers
पाँच साल पहले पाँच साल पहले
are, the numbers are, क्या क्या नंबर है?
वो वाला नहीं
Minus two by six, minus one by six,
साल पहले नहीं जानता था जब ऑक्सीमीटर के बारे में क्या होता है ना हकीकत
zero, minus one by six, sorry बिना माइनस वन बाय सिक्स, फिर यहाँ पे टू बाय सिक्स,
वो का लेके अलग सा प्रॉब्लम
ठीक है। तो I hope कि आप सबको ये समझ में आया होगा।
छः सात साल पहले।
अगर समझ में आया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है।